हलो जी सत्ष्री अकाल गुद मॉनिंग सुभा का टाइम है और यह तक्रीबन टाइम होगा सवा पांच पांच पीस का तो मैं यहां पे नहाद होके आ गई थी और आजकल तो रेडी शेडी इसी तरह से होना है और पहुत सरे कपड़े डालने क्योंकि हमारे यहां तो ठंड का और मैं रेडी हो रही हूं नहाद होके क्योंकि मुझे अब करना है जय बाबाजी और सथ श्री अकाल मैं करती हूं इस टाइम पे पार्ट अपना और उसके लिए मुझे दो पार्ट करने होते हैं तो फिर देर दो घंटा राम से लग जाता है साथ बज़े तक फिर मैं जो ह कब भी भी शेयर नहीं की हैं लेकिन मुझे लगा कि यह चीज अब मैं आपके साथ शेयर करूं क्योंकि दिस इस काइंड ओफ पॉजिविटी मुझे बहुत सारी कुशन्स आती हैं कि आप एनेग्जाइटी इशू को हैंडल कैसे करती हो तो बस यही एक चीज है जिससे मैं जो अपने एनेग्जाइटी इशू अपने डिप्रेशन सब कुछ यही एक प्रमात्मा का नाम है पार्ट है जो मुझे बहुत सारी चीजों से बचाये रखता है टाइम टू टाइम मेरे जो मूड स्विंग्स होते हैं उनको कनवर्ट करना अपने आपको समझाना देखिए ऐसा लगता है यहां बोल लीजिए मैंने अपने आपको समझाने के लिए तरीका ढूंडा है तो यहां पे मैं कर रही हूं पार्ट और वाइस ओवर के टाइम पे भी आम फिलिंग गूड और मैं बाबाजी से यही प्रात्ना करूंगी कि बाबाजी आप सब को भी पंजाब पार्ट करने के बाद बस मैं लिविंग एरिया में अपने आ गई हूं थोड़ा सा यहां पे शूज वगएरा डालूंगी आज सेटेडे का यह गाईस व्लॉग है और ऐसा था कि कुछ जादा काम तो नहीं है लेकिन काम तो फिर भी मुझे टाइम से खतम करने है क्योंकि श शूज वूज डाल के रेडी हो गई हूं और पिछली रात को तुबियत खराब हो गई थी तकावट हो गई थी बहुत साथ के जाने के बाद बहुत सारी चीजों की अकेला बर्डन मेरे पे आ जाता है लेकिन बाकी चीजों का बाहर का देखना सब बर्डन मेरे पे आ जाता है और मैं ठग गई और I was missing Mr. Bail very badly बस अधरी बाद मेरे नाश्ते की तियारी कर लोगी हरित्वी के उठने से पहले आज उसे नहीं उठाऊँगी अपने आप उठेगी तो that's okay तो उसके उठने से पहले नाश्ते की तियारी कर लोगी शॉप पे जाना है तो लंच तो और बना के तो रखना ही पड़ेगा मैं तो वहां से ले थी यह बहुत ही गरम है तो आज कर मैं सुबह सुबह यही रालूगी तो चलिए बाहर का नजारा देखते कैसी ठंडर बाहर और यह फिर मैं निकली बाहर क्योंकि बहुत टाइम से थान मैंने सुबह सुबह वाला जो मौसम होता है वो नहीं देखा था तो यह आज मुझे अपने पोधों को ठीक ठाक रखना है मतलब ठीक करना था क्योंकि बहुत धूल मिटी देखे कितनी धूल मिटी हो गई थी बहुत टाइमस ने इनकी तरफ ध्यान नी दिया और यह पते नए निकले हैं तो बहुत ही सुंदर यह वाला पोधा ना बहुत सुं स्कूल बसे हमारे रोड पे आती हैं मुकेरियां में जितने भी स्कूल है ना उनकी सबकी जो स्कूल बसे है वो यहां पे आती है मौसम अच्छा था लेकिन आज सूर्य भगवान के दर्शन बहुत लेट हुए थे मतलब ऐसे बादल बादल मौसम था और यह देखिए यह व कि ध्यान के इसको भूब की जरूरत है और जैसे मैं ने इसको धूब में रखना शुरू किया इसके पत्ते निकल दो और यह बहुत ही ह्याराओ लगता है जब इसे धो दो और यह वाले बहुत उसके बाद में पत्ते थोड़ से खराब हो रहे थे तो मैंने माली भीया को बुलाया है इनके बारे में मैं पूछूंगी क्यूंकि मणी प्लांट बहुत जदा खराब हो गया निकाला तो नहीं है लेकिन इसके घराब घराब हो गया निकाल दीये निकाले है इनकी तरफ अब ध्यान देने और उसके बाद मैं किचन में आ गई क्योंकि किचन में मैंने सोचा फटा-फट से हरित्वी के उठने से पहले जितने भी काम हो सकते हैं कर लूँ क्योंकि जब हरित्वी को छुटी होती है तो फिर कुछ नहीं होता और फिर मुझे उसका बच्पन बरकरार रखन तो यहां उसका नाश्ता बन रहा है फेवरिट वाला उसको अप्पे खाने बहुत पसंद है तो मैं सूजी के अप्पे बना रही हूं यहां पे एक कटोरी सूजी लेके मैंने उसमें पांच-छे चमच देही डाला था इतना देही डालना है कि सूजी गीली हो जाए और उस यहां पे अधरक लसन प्याज सबको मैंने करश करके एक हरी मिट करश करके राई का तड़का लगाया है कच्छी घनी के सरसों के तेल में मैं भंडारे वाली रसमिसी सी सबजी बना रही हूं क्योंकि इसके साथ हरित्वी और जोती दोनों को पूरी बहुत पसंद है और एक साइड पर तड़का लग रहा है मेरा अलू की सबजी को जब मेरा प्याज वगारा हो गया था मैंने थोड़ी सी देगी मिश डालके साथ ही टमाटर की प्यरी डालके नमक डाल दिया है और फिर हम इसे ढखके थोड़ देर पकाएंगे जब तक हमारा टमाटर जो है वो गया नाश्टे में अब मैं थोड़ी मेहनत नहीं करती हूं मेहनत करूँगी तो लंच में कर लूँगी ऐसे करती हूं क्योंकि जब बैल साब होते हैं फिर दोनों चीजों में मेहनत करनी पड़ती है वो तैना वाइफ की जिंदी हजबन के इर्दगिर्द गूमती है तो मे बहुत सारे लोग मेरे students confused रहते हैं कि वाय माम ने सब कुछ क्यों छोड़ दिया teaching क्यों छोड़ दी हाला कि teaching जो था मेरा profession के सासत मेरा passion भी था हरित्वी को अच्छा बच्पन देने के लिए ये सब मैंने त्याग किये हैं पता नहीं हरित्वी बड़ी होके इन चीजों को 15 मिनिट जो है कम आंच पे पकाएंगे और अब मैंने अपे मेकर के नीचे गैस अन कर दी है इनो के ऊपर थोड़ा सा पानी डालके हम उसे बाहर ही फर्मिट करेंगे फिर हम मिक्स करेंगे और मिक्स इतना जादा नहीं करना है कि इनो अपना आसर ही छोड़ दे आपको इतन इक सा सब्सक्राइब करें का दैर कि बच्चे में नाश्ता हो जाता है क्योंकि बच्चे डेली डेला था साते बन सासी में बन रहे हैं ली विराлись सरच के नपया है लिए स्हेयर में जिश्य बड़की बास माऌथ हो घुनट और फिर मैंने थोड़ी थोड़ी प्यूरी डालते हुए जो है अटा अच्छे से गूंत लिया है इसकी हम दोपहर को बनाएंगे पूरियां ऐसी मैंने किया ब्रेकफास्ट में कम महनत और लंच में थोड़ा से महनत मैं जादा कर लूगी और उसी के साथ काम खतम हो गया मेरा किचन का मैंने चाय बनाई अपने लिए फिर किचन के सारे काम जो थे चुटपूर बरतन बरतन जल्दी से दोए और फिर मैं आ गई बाहर क्योंकि आज मेरा मॉटिव था कि मैंने पोधे वगयरा साफ करने ये एक पुरानी सौक्स पड़ी थी इसे मैंने गीला करके हाथ को चड़ाया और मैंने अपने बड़े बड़े पत्ते हैं उनको इसकी हल्प से ही जो है वह साफ करना Τेशंचे साफ कर दिया क्योंकि इसे आजए कशा साफ के सभी क्योंकि नजए चिरा को दना प्दा मुझे पानी नहीं चाहिए ये वाला जो पोधा है मुझे बहुत पसंद हरित्वी का भी ये फेवरेट है लेकिन अगर इसका एक एक पत्ता साफ करूंगी एक तो टाइम बहुत लगेगा और ये जादा ही सॉफ्ट था तो मुझे लग रहा था तूटना जाए ये इसके उपर थोड़ा थोड़ा पानी छिड़के ना इसके पोध पत्तों को साफ किय एक्स्ट्रा पानी गंबले में से मैंने उसी टाइम निकाल दिया क्योंकि इन दिनों में अगर इन पोधों को जादा पानी दिया जाए ना तो ये गलके खराब हो जाते है और मुझे लग रहा है मैंने बहुत ज्यादा स्पीड रखी वाइस ओवर की सॉरी गाइस मुझे जल्दी होती है वाइस ओवर करते टाइम ना अभी एक कस्टमर भी आ गया था और जोती यहां पर नहीं थी जो मैं उसे देखने लगी मेरा वाइस ओवर सारा मुझ गल्दी से डिलीट हो गया और फिर दूसरी बार जब मैंने करना शुरू किया ना तो मैंने स्पीड रखी भी वहीं थी मुझे सासाथ कमस भी देखने होते हैं बहुत काम है और मुझे काम करना बहुत अच्छा लगता है आप सौरी मत फील क्या करो एक बंदे का मेरे को कमेंट आये आपका बड़ा दुख लग रहा है इतना मतलब अपने आपको पदा नि वह धर्मात्मा समझ रहा और लंच में सब्जी बनाया हैं। इन लोगों को मुझे आज पूरी खिलानी हैं क्योंकि हुआ कि जोती को आलूपूरी बड़ी पसंद है। जोती के लिए आलू पूरी केते हैं कि अई बकरा काटने से पहले लो से कैसे होता है कि ऩो हलाल से पहले हैं ? इनससे बचूछे जिसे सुवे काम होई है बचूछे हिनक भी काम जोती है रजाई कोन उतारेगा मेरा बच系ल टेसज gadget गहा रिधी बॉलती हूdd तो कि अपने बाप के साथ आप नह थैंसे काुछी यह आप हादती है लेखे को याद करती हुए मेरा बाप मेरा बाप मेरा बाप इसलिए मैसे बोलती हूँ और यह बंदे की भाइ चेंज देख लो इसका मामू इसको बढ़ें पर गिफ्त करके गया है यहार एकोचे नगा है तो शौप पे आ गई हूँ और पिर आज तो थकावड होगी कि मैंने कपड़े भी नहीं चेंज किये घर वाले डालके हम लोग आ गए हैं क्योंकि मुझे ठंड भी लग रही थी और लेट भी बहुत हो गया था और हरित्वी ने इतनी शरार्ते कर रही थी आगर मैं इसको नीचे नहीं लेकर आती है उपर में को इसने पागल कर देना था यह चोटी चोटी चीजे नोट करती है और आजकल के बच्चे को जादा ही नोट करते हैं और वह ऐसा डायलोग मार देती है ना फिर मुझे वह अंदर तक फील होता है तो यह उसका फेवरिट सा खाना बनके रेडी है पूरी आम का चार मिर्च का चार उसके साथ थालू की बन रहा था और उनका भी दिल कर रहा था देखे लाल लाल पूरी है और पूछ रहे थे तुने इसमें फूड कलर डाला है तो मैंने बताया ने नहीं मैंने बीट रूट डाली है और उनको याद आ गया कि कैसे जब हरित्वी बहुत चोटी थी तो मैं उसे बीट रूट का प्यूरी बना के कभी उसको सूप बनाती थी कभी कुछ बनाती थी तो हम दोनों यहां पर ऐसे डिसकसर कर रहे थे कि मेरी लाइफ कैसे बदल गया उनका फोकस भी इसी चीज़ पे था कि एक टाइम था अगर मैं आपके साथ डिसकस करूँ तो मुझे चाय बनाने के लिए पी पता नहीं चलता था कि यह दूदय के लसी है तो अब टाइम ऐसा आगया कि यहां पूरे हफते के लिए सरसो का तेल भी उबाल के रख लिए कि मुझे तड़का लगाने में एजी हो जाए और यह दो पूरी बची है हम चाय के साथ ले ले लेंगे और तड़के लिए मै पीछे क्या रख लगाने थे सुबहे के बरतन फिर बने वह लगाए और बाद में अपने बरतन वगयरा सारे धोने लग गई और इसी तरह से दिन चलता रहता है बस उपर नीचे घर शॉप में भागदोर मेरी चलती रहती है आई होप आपने इंजॉई किया होगा आज का व्लॉग इंजॉई किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना